Hello friends, Surin solid constructions में आपका स्वागत है। अगर आप अपना नया घर बनवाने का सोच रहे थे और आपके पास पैसे हो रहे थे कम और इस वजह से आप सोच रहे थे कि अपना ये प्लान ड्रॉप कर दें, तो अब आपको ये प्लान ड्रॉप करने की कोई ज़रूरत नहीं, क्योंकि आपको बता दें कि अब जो है steel bar यानी कि छड़ की रेट में कमी आ गई है। इधर बीते दिनों कुछ दिनों से छड़ हो, बालू हो, हर चीज़ की जो रेट है वो बढ़ी हुई थी, लेकिन अभी जो है आपको रेट में गिरावट देखने को मिल रही है और उसके वजह से आपको फ़ायदा हो सकता है अपने नए घर बनवाने में। तो फ्रेंड्स, अगर आप जानना चाहते हैं कि इसका रेट क्या है, तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि आपको छड़ मिलते किस किस एम एम के हैं। छः एम एम के, आठ एम एम के, 10mm के, बारह एम एम के, सोलह एम एम के। तो जो छः एम एम और आठ एम एम का रॉड होता है वो तो आपके रिंग बनाने में यूज़ हो जाता है, लेकिन अभी जो हम लोग घर बनवाने के लिए मोस्टली यूज़ करते हैं वो बारह एम एम का रॉड यूज़ करते हैं, क्योंकि कॉमर्शियल के लिए आपको सोलह एम एम और उससे ज़्यादा की ज़रूरत पड़ती है। बट हमारा जो आप रेसिडेंशियल पर्पस से घर बनाते हैं उसमें हमें बारह एम एम का रॉड का ज़रूरत पड़ता है, जो कि हमारे कॉलम्स में यूज होता है, या फिर ढलाई हो या फिर आपके कॉलम्स हो, उन सब जगह पे ये बारह एम एम का बार आप यूज़ करते हैं।
तो फ्रेंड्स, रॉड
की रेट जानने से पहले आप अगर हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, और अगर आप पहले से हमारा चैनल देख रहे हैं तो प्लीज़ कमेंट करके बताइए कि आपको हमारा वीडियोस कैसा लगता है। तो अब हम आपको रेट बताते हैं। आठ एम एम रॉड, जिसको हम टू पॉइंट फाइव सूत का रॉड कहते हैं, उसका आपको पर केजी रेट 67.80 केजी है और यह जो है आपके रिंग्स बनाने में यूज़ होता है। अब हम आपको बता दें कि 10 एम एम का रॉड आपको कितने का पड़ता है। 10 एम एम का रॉड, जिसको हम तीन सूत का रॉड कहते हैं, उसका कॉस्ट आपको 67 पर केजी पड़ रहा है। ये फ्रेंड्स एवरेज रेट है, रेट है, तो आपका थोड़ा कम इधर उधर मानना पड़ेगा।
आपको।
जैसे कि अगर हम 65 कह रहे हैं तो हो सकता है किसी स्टेट में इसका जो दाम है वो 64 रुपये पर केजी या फिर किसी स्टेट में 66 रुपये पर केजी हो सकता है। उसके बाद अगर हम 16 एम एम के रॉड की बात करें तो उसका कॉस्ट हमको 66.20 पर केजी पड़ रहा है। तो फ्रेंड्स, ये जो आपका है 16 एम एम, जो कि आपका छः सूत का रॉड हो जाता है, उसका कॉस्ट आपको पड़ जाता है sixty six point two K G, sorry sixty six point two zero पर के जी। अगर इसको आप पीस से देखना चाहें तो हम आपको बता दें कि आठ एम एम के रॉड का पर पीस दाम आपको चार सौ साठ रुपया पड़ रहा है। आठ एम एम के रॉड का पर पीस दाम आपको चार सौ साठ रुपया पड़ रहा है। 10 एम एम रॉड के पर पीस का दाम आपको सात सौ रुपया पर पीस पड़ रहा है और बारह एम एम के रॉड को आपको एक हज़ार रुपया पर पीस पड़ रहा है। वहीं सोलह एम एम का जो रॉड है उसका कॉस्ट आपको चौदह सौ पचास रुपया पर पीस पड़ रहा है। अगर हम मेट्रिक टन के बात करें तो आपका यूपी तरफ जो 12 mm का रॉड है पर टन 51,700 केजी पड़ रहा है और गुजरात में 51,200 पर टन के हिसाब से पड़ रहा है। लेकिन यही कुछ जगहों पे 49,000 पर टन भी पड़ रहा है। अगर हम चेन्नई की बात करें तो आपका 12 mm का रॉड का पर टन प्राइस जो है सैंतालीस हज़ार रुपये पड़ रहा है। तो आप देख सकते हैं डिफरेंस। यहीं दिल्ली में आपको तिरपन हज़ार रुपये छः सौ पर टन के हिसाब से पड़ रहा था, लेकिन चेन्नई में फोर्टी सेवन थाउजेंड के हिसाब से पड़ रहा है। तो थोड़ा सा स्टेट वाइज भी डिफ़र हो जाता है। तो फ्रेंड्स, अगर आप पूरे वीडियो को देखे होंगे तो आपको पता हो चल रहा होगा कि थोड़ा बहुत तो आइडिया आपको लग ही गया होगा कि क्या रेट पड़ रहा है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको भी अपना घर बनवाने की बहुत जल्दी थी तो जाइए रॉड खरीदिए और उसके बाद अपना घर बनवाइए। और जाते जाते मेरे चैनल को सब्सक्राइब करते जाइए ताकि हम आपके लिए वीडियोस, अच्छी अच्छी वीडियोस लेकर आया करें। Bye friends.